मुरली तो सुनते हैं रोज़, है ना? योग भी करते होंगे। जीवन में जब चलते हैं तो ज्ञान का एप्लीकेशन करते हैं, परिस्थितियों में, बातों में, या बिना बातों के भी अपने हर कदम में ज्ञान स्वरूप होकर चलते हैं। अपना हर कर्म, हर कदम सोच समझ कर उठाते हैं ना? क्योंकि बाबा हमें कहते हैं सब कुछ सोच समझ कर करो, नहीं तो पश्चाताप होगा, है ना? तो हमें पश्चाताप कभी नहीं होता। कभी कुछ करके सोचते हो ऐसा कभी नहीं होता। हाँ, किस किस के साथ और पश्चाताप नहीं होता। करते हैं तो एक्यूरेट करते हैं, कभी भी ऐसा नहीं लगता ये ऐसा नहीं ऐसा करते तो ठीक होता, है ना। तो देखते हैं कि सोच समझ कर कदम उठाते हैं तो पश्चाताप नहीं होता। अब आज वैसे तो देखो बहुत इजी है, ऐसे किसी को कहो सोच समझ कर करम कदम उठाओ, लेकिन ये बात इतनी सिंपल नहीं है <laughs> क्योंकि सोच जो है उसकी तो जड़ कहाँ है। सोच भी तो दुनिया में तो मनुष्य कहते हैं कि सोच पहला स्टेप है, लेकिन पहला स्टेप नहीं है ना। सोच की जड़ है स्थिति में, स्मृति में। अगर हमारी स्मृति शक्तिशाली नहीं है तो सोच का जो बीज होगा वो भी कैसा होगा, वो भी शक्तिशाली नहीं होगा। आप देखना कई बार हम कर्म करते हैं, फिर कुछ देर के बाद जब कर्म किया तो तब तो ठीक लग रहा था, लेकिन बाद में लगता है कि वो कर्म ऐसे नहीं दूसरी तरह से करना चाहिए था। क्यों लगता है? क्योंकि एक दिन में कई बार स्थिति बदलती है। हम ब्राह्मण बच्चे हैं ना, तो जैसे ही मुरली में बैठेंगे, मुरली में बैठते हैं तो कितना पश्चाताप होता है ना कई बार <laughs> है ना। मुझे याद है एक बार एक आ, एक छोटा कुमार था, तो मुझे कहता था कि मुझे अमृत वेला सोने में कुछ बुरा नहीं लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। <laughs> नींद आती है, मुझे लगता है कि ये सब जो उठ के बैठते हैं ना, ये सब ठीक नहीं कर रहे हैं, मैं ठीक कर रहा हूँ, मैं अमृत वेले सोता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। लेकिन जब मैं मुरली सुनता हूँ तो मुझे बहुत बुरा फील होता है। <laughs> तो मैंने सोचा मुरली नहीं सुननी, <laughs> अमृत वेला तो सोना है लेकिन मुरली नहीं सुननी है, क्योंकि ये मुरली सुनने से बुरा लगता है। <laughs> तो मैंने उसको कहा कि नहीं, मुरली सुनने से ना बुद्धि खुल जाती है, तो उस समय पर आपको एक्चुअली पता चलता है कि क्या बुरा है क्या अच्छा है। तो क्या होता कि जब हम देहभान में हैं, देह अभिमान में हैं, तो बहुत सारी बातें ठीक लगती है करना, लेकिन जब मुरली सुनेंगे, जब योग करेंगे, साइलेंस में बैठेंगे, तो रियलाइज़ करते हैं। कई बार आप देखना कि कोई बात कल की, ठीक है, कल तो वो बिल्कुल ठीक लग रही थी, लेकिन जब सुबह उठे, अमृत वेले बाबा के पास बैठे, तो ऐसा लगा जैसे सब उल्टा कर दिया। <laughs> क्यों? क्योंकि उस समय जब किया तो देह अभिमान में थे, तो उस समय तो कुछ पता नहीं चला, लेकिन जब साइलेंस में बैठते हैं, बाबा बाबा बुद्धि पकड़ते हैं, उस समय बाबा का हम पर प्रभाव होता है, और या हम मुरली सुनते हैं तो उस समय पर रियलाइज़ होता है कि नहीं, ये बात ठीक नहीं की, ये मुझे इस प्रकार से नहीं करना चाहिए, तो पश्चाताप होता है। फिर पश्चाताप होता है तो क्या करते हैं, है ना, वो बड़ी बात है, क्योंकि हम जिस कल्चर में रहते हैं तो उसमें क्या है, फील गिल्टी do nothing, है ना, खूब पछताओ, खूब पश्चाताप करो, करो कुछ मत, ठीक है। फिर कहेंगे मुझे आज बहुत बुरा लग रहा है, बहुत बुरा लग रहा है, तो फिर क्या किया, इतना बुरा लगा तो, तो फिर इतना बुरा लगा तो मैंने आइसक्रीम खा ली, है ना, या <laughs> तो आइसक्रीम खाने से थोड़ी ठीक हो जाएगा। तो बुरा लगता है तो फिर उसको परिवर्तन करना पड़े। अब परिवर्तन कैसे होगा? परिवर्तन तो तब होगा ना जब हम अपनी स्थिति को परिवर्तन करने के लिए जो बाबा युक्ति बतलाते हैं उस पर अटेंशन देंगे।
जब हम अपनी अवस्था को सदा अंतर्मुखी योगी अवस्था रखें, तब तो जाकर परिवर्तन होगा, नहीं तो फिर वही देह अभिमान, वही पाप कर्म, वही उल्टा कर्म, वही पश्चाताप, वही सब चलेगा, है ना। अब आप देखो, कई होते हैं, समझते भी हैं कि इस बात में हमारी कमी कमज़ोरी है। कोई भी एक बात है, मानो आलस्य अलबेलापन है, सोचते हैं कि आलस्य अलबेलापन है, हम अपने समय को, अपने संकल्प को वेस्ट करते हैं या बहुत कुछ व्यर्थ गंवा रहे हैं। लेकिन अगर अपनी अवस्था को ऊंचा नहीं किया है, बाबा की जो श्रीमत है, जो हमारी दिनचर्या है, मनचर्या है, या जो हमारी मर्यादाएं हैं या सेवा है, उस सेवा की श्रीमत है, उसको नहीं पालन करेंगे तो अवस्था वही रहेगी और धीरे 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 पश्चाताप और और बढ़ेगा। लेकिन बाबा हमें कहते हैं कि अगर सोच समझ कर कर्म करेंगे, सोच समझ कर माना ऊंची स्थिति में स्थित होकर हर कर्म चूज करेंगे। अब आप देखो, सोच समझ कर कर्म करने का समय से कोई मतलब नहीं होता। माना ये, ये इसको नोट करना, एक बार एक कुमार भाई था तो मुझे हमेशा कहता, ये काम ना मैंने हड़बड़ी में कर दिया, ये डिसीजन हड़बड़ी में ले लिया, ये बात इतनी जल्दी आई ना, उस टाइम सोचने का ही टाइम नहीं था, तो इसलिए उल्टा हो गया। लेकिन मैंने उसको एक दिन पूछा कि बात आपको कितने दिन का नोटिस देकर आएगी तो आप प्रिपेयर्ड रहेंगे, मुझे ज़रा बता दीजिए, मैं भी बाबा को अर्ज़ी डाल दूँ <laughs> कि कोई भी बात आती है तो आपको क्या लगता है कितने दिन पहले आपको नोटिस देना चाहिए। तो वो कहता है कि पता नहीं दीदी। तो मैंने कहा कि कोई भी बात तो नोटिस दे के नहीं आएगी ना, बात तो आएगी अचानक। तो सोच समझ कर करना मतलब ऐसा नहीं कि मुझे सोचने समझने का टाइम नहीं मिला या वो बात अचानक आ गई तो मैं नहीं कर पाया, ये वाले एक्सक्यूज़ेस नहीं चलेंगे, क्योंकि सोचना समझना सेकंड का काम है। मुझे याद है जब मैं एग्ज़ाम लिखती थी ना स्कूल में, तो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता था कि कई होते हैं जो नोटबुक लेके बैठे रहेंगे, जो एग्ज़ाम की शीट लेके बैठे रहेंगे और सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे, है ना। और मुझे तो ऐसा लगता था जो आता है वो आता है, <laughs> जो नहीं आता वो नहीं आता। तो जो आता है वो लिख देती थी और जो नहीं आता तो वो नहीं आता ना। तो एक बार मेरी एक फ्रेंड थी, तो वो ऐसे ना बैठी रहेगी और ऐसे ऐसे अपने सर को मारती रहेगी और पता नहीं क्या क्या, तो दो घंटे पूरा बैठी रहेगी। तो मैंने उसको एक दिन निकलने के बाद पूछा, ये ऐसे ऐसे मारने से कुछ निकल आता है क्या तुम्हारा?
मेरा तो कुछ नहीं होता, मुझे तो जो आता है वो आता है, जो नहीं आता वो नहीं आता। तो वो मुझे कहती थी नहीं ऐसा कुछ नहीं होता, पर ऐसा लगता है जैसे थोड़ा बैठेंगे तो शायद याद आ जाएगा। तो ये जो बात है ये क्यों सुना रही हूँ, क्योंकि कई बार हमें लगता है कि अवस्था साधारण है पर बहुत सोचेंगे तो कुछ कमाल हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर अवस्था नहीं बनाई है तो फिर कितना भी सोचेंगे, चाहे कोई बात आपको दो घंटे का नोटिस देकर आए, चाहे कोई बात आपको दो महीने का नोटिस देकर आए, आप करेंगे वही जो आपको आता है या जो आपकी स्थिति है। इसलिए बाबा हमें कहते हैं अपनी स्थिति पर काम करो। और बाबा की ये जो श्रीमत है, जो पवित्र बनने की, योगी बनने की, अंतर्मुखी रहने की, अपना तन मन धन सफल करने की, ये सारी श्रीमत जो है, या विचार सागर मंथन सारे दिन मुरली का करने की, ये बुद्धि को ज्ञान के मंथन में बिजी रखने की श्रीमत, ये सारी श्रीमत जब हम धारण करें तब हम सोच समझ कर कर्म कर सकेंगे। वरना हर कर्म हम करेंगे और उसके बाद हमें पछतावा होगा। और ये जो पश्चाताप की सब्जेक्ट है ना, ये भी कोई एक दो दिन की सब्जेक्ट नहीं है, बहुत लंबी सब्जेक्ट है। कई बातें हैं जिसके लिए हम अभी अभी करते हैं, अभी अभी पश्चाताप कर लेते हैं। कई बात ऐसी होती है कि महीने के बाद समझ में आता है नहीं उस समय मेरे से ये भूल हुई। कई बातें ऐसी हैं जो अंत मते सोगति के समय में धर्मराजपुरी में पश्चाताप कराएंगे, है ना। क्योंकि जैसे देह अभिमान की अगर परत बहुत मोटी है तो कई बातें जब अंत में शरीर छूटेगा ना, शरीर छूटेगा तो देह अभिमान भी छूटेगा, तो उस समय पर समझ में आएंगी कि नहीं ये बात मुझे ऐसे नहीं करनी थी जैसे मैंने की। मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। एक बार एक भाई थे, तो ज्ञान में चले बहुत वर्षों, और जो उनके बच्चे थे बहुत नालायक भी थे, लेकिन सारी प्रॉपर्टी बच्चों के नाम विल की। फिर जब शरीर छूट गया और वतन में गए और बाबा के सामने इमर्ज हुए भोग के समय, तो उनका भोग एक संदेशी दादी ने लगाया था। तो उस समय पर संदेश में ये बात आई कि उन्होंने वहाँ पर, क्योंकि देह अभिमान अब ख़त्म हो गया, अब मेरा बच्चा मेरा बच्चा तो ख़त्म हो गया, तो उस समय उस आत्मा को रियलाइज़ हुआ कि मैंने जो भी कमाया वो तो मेरा सफल ही नहीं हुआ। तो उस समय उन्होंने बाबा को कहा मुझे बस थोड़ा टाइम दे दो, मैं वापस जाके ना will change कर देता हूँ। <laughs> तो बाबा कहते हैं ऐसे नहीं होता, अभी तो जो हो गया सो हो गया ड्रामा। तो आ, उसको बहुत पश्चाताप के आंसू निकले। तो ये बातें क्या है कि जब भी हम देह अभिमान में रहते हैं या अपने अंदर कोई प्रभाव है, लगाव है, विकारों की लहर है, तो उस समय समझ में नहीं आता कि हम क्या कर रहे हैं। और जब इसका रिटर्न आएगा, जब इस कर्म का कर्मभोग आएगा तो कैसा अनुभव होगा। क्योंकि जैसे कहते हैं ना, बिल्ली चोरी से दूध पीती है तो अपनी आंख बंद कर लेती है, तो उसको लगता है चोरी नहीं हो रही है। ऐसे ही क्या है, हम भी अपने ज्ञान नेत्र को बंद कर देते हैं और फिर जितने भी पाप कर्म होते हैं माया कराती चली जाती है। लेकिन वो जो पाप कर्म है वो जैसे ही उस वो प्रभाव ख़त्म होता है, वो उस समय की स्थिति परिवर्तन हो, थोड़ी ज्ञान स्वरूप अवस्था होती है, तो फिर वही अपना कर्म दिल को खाता है, है ना। इसीलिए ये बातें समझनी बहुत ज़रूरी है कि हम आत्माएं जो ब्राह्मण आत्माएं हैं, जिनको विकारों का ज्ञान है, जिनको कर्म की गति की समझ है। जैसे आप देखो, कई बार हम सोचते हैं लगाव के प्रभाव में होंगे ना, लगाव जब होता है तो लगता है कि नहीं, ये देह, देह के संबंध और देह की प्राप्तियाँ ये बहुत इम्पोर्टेंट है, वो प्रायोरिटी ले लेंगी। उस समय कहेंगे भी ना कि आप अपनी दिनचर्या को ठीक रखो, आप बाबा की याद में रहो, तो कहेंगे अरे छोटे बच्चे हैं दीदी, आप भी क्या बात करते हो, आपको समझ में तो आता नहीं है हमारी कितनी प्रॉब्लम्स हैं, है ना। लेकिन वही बात जब बाद में कुछ समय हो जाता है तो रियलाइज़ करते हैं कि हाँ, या अंत में रियलाइज़ करेंगे अगर अभी भी नहीं करते कि हमें कितना बड़ा अवसर मिला और हमने किस चक्कर में गंवा दिया। या कई बार भय होता है, है ना, भय के प्रभाव में आ जाएंगे, तो भय के प्रभाव में जब होंगे तो उस समय पर उल्टा कदम बढ़ा लेंगे, है ना। कोई भय में आपको विकारी बनने के लिए बहुत, है ना, प्रेशर डाल रहा है, तो ऐसे भय में आ जाते हैं कि अगर ये हमें घर से निकाल देंगे, अगर कल हमारा ना छोटे बच्चे हैं, ये हैं वो हैं, तो कल कैसे चलेगा। लेकिन अगर भय में आएंगे और भय के वश कदम उठाएंगे तो वो भय का कदम आज तो आपको ऐसा लगेगा कि हमने बहुत लौकिक समझदारी दिखाई, लेकिन कहीं कल वही कदम पश्चाताप का रूप बन जाएगा, है ना। तो बाबा हमें इसीलिए ये बातें समझाते हैं, विकारों के वश। मुझे देखो अभी कोई एक बता रहे थे कि विकारों के वश किसी से चैटिंग कर ली, है ना, कुछ एक ऐसे, मैं आपको इसमें एक बात बताती हूँ।
एक भाई मेरे ख्याल से उनकी शरीर की आयु पचपन वर्ष तो होगी, तो ज्ञान में आते थे लेकिन थोड़ा भक्ति भाव से चलते थे, इतना ज्ञान नहीं समझते थे। तो फिर एक दिन आए और मुझे कहते कि मुझे कोई ब्लैकमेल कर रहा है, बहुत बड़ी कंपनी, बहुत जो सामाजिक रुतबा बहुत था, बोले मुझे कोई ब्लैकमेल कर रहा है। तो मैंने कहा ब्लैकमेल क्यों कर रहा है आपको, कोई क्या हुआ है? तो कहते किसी ने मेरा कंप्यूटर हैक कर लिया, तो उस आधार से वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। तो मैंने कहा आपके कंप्यूटर में ऐसा क्या है जो हैक करके वो आपको ब्लैकमेल कर रहे हैं? हाँ कोई पैसा चुरा लिया, ये कर लिया, वो तो मुझे समझ आता है, लेकिन ब्लैकमेल क्यों कर रहा है? तो कहते हैं मेरे कंप्यूटर में कुछ ऐसे चैट्स थे, कुछ ऐसे वीडियोस थे, कुछ ऐसी चीज़ें थी। तो मैंने कहा तो आप रोज़ सेंटर आने के बाद <laughs> ऐसे काम कर रहे हो ना, तो फिर इसमें मैं क्या कर सकती हूँ? तो मैंने कहा वो क्या कहते हैं ब्लैकमेलर? तो कहते कहते हैं मैं आपकी पत्नी को बता दूँगा। तो मैंने कहा फिर आपने क्या किया? तो कहते कि वो कुछ पैसा मांग रहे हैं, तो एक बार तो मैंने उनको पैसा दे दिया, लेकिन वो पैसा मांगते चले जा रहे हैं। तो मैंने कहा कि ऐसे देखो, एक तो आपने एक पाप कर्म किया विकार के वश होकर, अभी दूसरा पाप कर्म डर के करोगे और इन इसका कोई अंत नहीं है, ये ऐसा चलता रहेगा। तो कहते हैं फिर मैं क्या करूं? तो मैंने कहा जो बाबा कहता है कि सामना करो, अगर ये है तो पत्नी को जाके बता दो सारी बात। तो वो कहते पत्नी तो मुझे छोड़ देगी और पत्नी तो ऐसे। मैंने कहा अब जो भी है वो तो आपको अंजाम तो भुगतना ही पड़ेगा, अभी सौ बार उसको पैसे देने के बाद भी वही होने वाला है। <laughs> तो आप जाकर अभी हिम्मत दिखाओ और सच्चा सच्ची बात अपनी युगल को बता दो। तो वो कहते कि लेकिन अगर मैं बता भी दूंगा तो भी ये बात तो रहेगी, वो तो फिर आकर बताएंगे। मैंने कहा वो सब छोड़ो, आप इसको और अवॉइड नहीं करो, आप जाके बता दो। तो उसने युगल को बता दिया। अब युगल ने सारी बात सुन ली, फिर जो भी मारा पीटा होगा, जो भी किया होगा, चलो वो बात ख़त्म हो गई। उसके बाद वो जो उन्होंने फिर ब्लैकमेल किया, तो इन्होंने कहा कि ठीक है आपको जो करना है आप कर लो। तो वो घर चले आए। तो घर आए तो युगल को बोले कि ऐसे ऐसे इनके वीडियोस हैं, ये हैं वो हैं। तो उनकी वाइफ कहती है उनको, आप सीसीटीवी के नीचे खड़े हैं, सब कुछ रिकॉर्ड हो गया है, आप ब्लैकमेल कर रहे हैं, अगर आप अगली बार ये करेंगे मैं आप सबको जेल के अंदर भिजवा दूँगी।
और वो दिन और वो दिन वो समस्या ख़त्म हो गई, है ना। तो आप सोचो कि कई बार जो उल्टा कर्म भी होता है तो एक उल्टे कर्म को छिपाने के लिए फिर दूसरा उल्टा कर्म करते जाएं तो उस प्रकार से नहीं चलेगा। तो बाबा हमें कहते हैं कि पश्चाताप भी हुआ, लेकिन पश्चाताप के बाद भी आपको फिर एक शक्तिशाली कदम या जो भी श्रेष्ठ कदम उठाना पड़ता है। और बाबा कहते हैं ये तो चलो विकारों के वश कोई कर्म आपने दुनिया में किया और फिर ये वो हिम्मत वाली बात है, लेकिन जो बातें दुनिया में भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाती हैं, मानो आज आप योगी नहीं बने, पवित्र नहीं बने, सेवा नहीं की, तो ऐसा नहीं कि ये बातें कोई आपको दुनिया का नुकसान पहुंचाती हैं, नहीं, आपके जीवन, व्यवहार, कारोबार, सब व्यापार, सब कुछ एक चलता रहेगा। लेकिन ये जो बाबा की श्रीमत है उसको अगर हम पालन नहीं करेंगे तो अंत घड़ी हमें बहुत पश्चाताप होगा। जब अंतमते सोगति का समय आएगा ना, जब देह अभिमान खत्म हो जाएगा। अब देखो ये जो बात मैंने आपको एग्जाम्पल के रूप में सुनाई, ये तो देह अभिमान से जुड़ी हुई बात है, क्योंकि उसको डर क्या था कि मेरी पब्लिक इमेज खराब ना हो जाए। लेकिन कई बार देह अभिमान का तो हमें फिर भी होना होता है कि चलो मेरी पब्लिक इमेज खराब ना हो जाए, लेकिन ये हमें नहीं समझ में आता कि मुझे आत्मा का पद भ्रष्ट ना हो जाए या मुझे सतयुग में जो राज्य भाग्य मिलना है वो ना मिले, क्योंकि त्रिकालदर्शी नहीं बनते ना, तो समझ में नहीं आता कि भविष्य में इतना बड़ा लॉस हो सकता है। तो इस कारण से हर कदम श्रीमत पर नहीं चलते। और बाबा हमें कहते हैं कि जो भी कदम, जो भी कर्म, एक भी अगर हम श्रीमत के बिना उठा रहे हैं हम बच्चे, तो आज नहीं तो कल उसका हमें पश्चाताप अवश्य होगा, है ना। और वो पश्चाताप ही तो हमारे सज़ा का रूप बनेगा ना। अंत में सज़ाएं क्या होंगी, वही पश्चाताप तो हमारा सज़ा का रूप बनेगा। तो इसीलिए बाबा हमें कहते हैं सुबह से लेकर रात तक तीनों बातें, जो करना चाहिए वो, जो करना चाहिए वो करें, जो नहीं करना चाहिए वो ना करें, है ना। क्योंकि श्रीमत हमें दोनों चीज़ों के लिए मिलती हैं। वो जो कर्म है जो हमें करने चाहिए श्रीमत पर, उसको नेग्लेक्ट ना करें। जो हमें बाबा कहते हैं ये विकारों के वश जो उल्टे कर्म करते हैं उनसे बचें। दुख लेने के कर्म के बारे में भी बाबा ने हमें समझाया है कि ये दुख ना लें। तो ऐसी अपनी अवस्था बनाएं कि इतना हम अलर्ट अवेयर रहें कि जहाँ पर जो एक्यूरेट कर्म करना है कर पाएँ, जो व्यर्थ विस्तार या विकार के अधीन कर्म करते हैं उनसे बच पाएँ। क्योंकि क्या होता है, माया एकदम से वार कर देती है ना, कुछ देखा क्रोध का संकल्प आ गया, लहर आ गई, या क्रोध के वश दो बोल बोल दिए, फिर बाद में पश्चाताप होता है, या काम विकार के अधीन संकल्प चले, या लोभ के वश, है ना, किसी के प्रति कुछ ऐसे संकल्प चले, तो ईर्ष्या, घृणा, कितनी सारी भावनाएँ होती हैं, या देह अभिमान के वश किसी को जाने अनजाने दुख दे दिया, किसी को नीचा दिखा दिया, किसी को उसकी, है ना, भौतिक प्राप्तियों या भौतिक उपलब्धियों के आधार से हमने उनको जज किया या उनको भी ऐसा महसूस करा दिया कि आप श्रेष्ठ नहीं हैं, आप ऐसे दिव्य नहीं हैं। तो बाबा हमें कहते हैं ये जो सारे कर्म हैं हम सारे दिन करते हैं, दृष्टि से भी हम कितने कर्म करते हैं। कई बार हमारी दृष्टि से हम किसी को सुख या दुख दे देते हैं, वाणी से देते हैं, हर कर्म से देते हैं। तो बाबा कहते हैं ये सारी चीज़ों का हमें अटेंशन देना है। और फिर बाबा हमें कहते हैं दुख ना लें, चाहे कितनी भी बड़ी बात हो जाए दुख ना लें, क्योंकि अगर सोच समझ कर कदम नहीं उठाएंगे, दुख लेते चले जाएंगे, तो वो दुख लेना भी पश्चाताप का रूप बन जाता है। क्योंकि जब दुख लेते चले जाते हैं और दिल दुखी होती है तो समझते हैं कि हमने अपना अटेंशन नहीं रखा, आज हमारी स्थिति, क्योंकि ज्ञानी तो है ना, तो सब समझ में आता है कि इतना दुख ले लिया है इसीलिए आज अवस्था कमज़ोर हो गई है। तो बाबा हमें कहते हैं हर कदम सोच समझ कर हमें उठाना है और उसके लिए हमें अपनी दिनचर्या, मनचर्या, जीवनचर्या श्रीमत प्रमाण चलाने पड़ेगी। आज ऐसे ही देखो बाबा की मुरली में ड्रामा की बात भी है और फिर ये पश्चाताप और सोच समझ कर कर्म करने की बात है। तो मुझे अभी कुछ दिन पहले कोई बहुत अच्छा प्रश्न पूछ रहे थे, कहते कि आप लोग बाबा का, ड्रामा का और कर्म का तीनों का ज्ञान देते हैं, और वो कहते हैं मैंने आपकी क्लासेस में भी सुना है कि आत्मा की बाबा की याद में रहना, ड्रामा की अवेयरनेस में रहना और पुरुषार्थ करना, तीनों का आपको बैलेंस बनाना है। लेकिन वो मुझे कहते हैं मुझे एक चीज़ आप बताओ कि इसका ऑर्डर क्या है, <laughs> पहले बाबा या पहले ड्रामा या पहले कर्म या किस ऑर्डर में ये होना चाहिए। तो मैंने उनको कहा कि वैसे तो ये सब इंटरलिंक्ड है, लेकिन फिर मैंने इस पर विचार किया और मुझे ऐसा लगा कि देखो, जैसे आज बाबा कहते हैं ड्रामा के पट्टे पर मजबूत रहो, है ना, नथिंग न्यू, हर बात को साक्षी होकर देखो। लेकिन फिर बाबा ये भी कहते हैं कि अगर सोच समझ कर कर्म नहीं करते तो पश्चाताप होगा, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है कि सोच समझ कर कर्म नहीं किया और फिर जब दिल खाए तो अपने आप को कहते रहो नहीं ड्रामा ड्रामा ड्रामा, है ना, नथिंग न्यू नथिंग न्यू, उससे काम नहीं होगा। आपने कभी ट्राई किया है कि कोई कर्म उल्टा हो गया और उसके बाद अपने को ड्रामा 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 कहें तो भी वो संकल्प चलते चले जाते हैं। <laughs> क्यों चलते हैं? क्योंकि जब कर्म विकर्म बनता है तो दिल खाएगी। उस समय पर आप सोचे फुल स्टॉप लग जाए, ड्रामा की ज्ञान यूज़ हो जाए, ऐसा नहीं होगा। तो इसीलिए ड्रामा से पहले कर्म आता है, है ना। अगर आप श्रीमत पर चल रहे हैं तो ही आप ड्रामा की ढाल यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जब बाबा आते हैं और बाबा हमें श्रेष्ठ कर्म सिखलाते हैं, और अगर मैंने अपनी तरफ से कोई उल्टा कर्म नहीं किया है, कोई ऐसा पछतावा मेरे दिल में नहीं है, तो चाहे कोई भी रिज़ल्ट आए मैं उसको ड्रामा कहकर फुल स्टॉप लगा सकती हूँ। और ये मेरा निजी अनुभव है कि मैंने ऐसे ऐसे बहुत तूफ़ान देखे जहाँ पर हर एक ने कहा कि ये पॉसिबल ही नहीं है कि कोई इतनी बड़ी बात में हिले ना, लेकिन क्योंकि मेरा कॉन्शियंस क्लियर था, मुझे ये था कि मैंने हर कर्म बाबा की श्रीमत पर किया है, इसीलिए चाहे कितना भी तूफ़ान बाहर आया, उस बाहर के तूफ़ान ने मुझे नहीं हिलाया। तो बाबा हमें कहते हैं इसीलिए ये जो जब अपनी कॉन्शियंस क्लियर होगी ना, और अपनी कॉन्शियंस कैसे क्लियर होगी? जब आप हर कर्म जो दूसरे देखते हैं या दूसरे नहीं देखते, अपना हर कर्म जब आप बाबा की श्रीमत पर करते हैं, जब आप अपना तन मन धन सिर्फ श्रीमत पर सफल करते हैं, आपने कभी एक भी, है ना, तन की शक्ति या मन के संकल्प या धन का कतरा कभी विकारों के वश नहीं लगाया है, तो फिर आप ड्रामा के पट्टे पर बहुत मजबूत रह सकेंगे। मैंने तो एक बार एक ऐसा फेज़ देखा जहाँ पर बहुत सारी बातें, जैसे ना तूफ़ान होता है ना, पता भी नहीं चलता कहाँ क्या टूट रहा है, कहाँ क्या गिर रहा है, तो इतने तूफ़ान आए। तो उस समय पर जैसे एकदम ड्रामा के पट्टे पर शांत बैठे, तो कई बार कईयों ने ऐसे भी आकर कहा कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप बिल्कुल सब कुछ ठीक कर रहे हैं और इतना सब कुछ गलत हो रहा है।
तो मैंने कहा पर बाबा तो हमें कहता है ऐसा हो सकता है। <laughs> बाबा हमें कहता है कि आप संगम युग में आपको पता नहीं कि कितने हिसाब किताब आगे आ सकते हैं और कितनी सारी बातें जिनका आपके कर्मों से अभी वर्तमान में कोई कनेक्शन नहीं है, वो सारी बातें आपके सामने आ सकती हैं। लेकिन वो भी क्या है, बाबा कहते हैं वो तो माया एक तूफान क्रिएट कर रही है क्या, बहुत छोटी सी बात है। और जैसे ही आप ड्रामा के पट्टे पे मजबूत हो जाएंगे, आप साक्षी हो जाएंगे, तो वो तूफान भी सेटल डाउन हो जाएगा। तो वो तूफान वो डैमेज भी नहीं करेगा जो वो करता, और वो तूफान शांत भी हो जाएगा। तो ये बात प्रैक्टिकल है कि अगर हम पहले सोचें कि हम ड्रामा की पॉइंट यूज़ कर लें कि कर्मों को अटेंशन ना दे, बस ड्रामा ड्रामा ड्रामा, है ना। मुझे याद है एक भाई कुमार था, तो कुमार के मतलब माता ज्ञान में आती, उसको ज्ञान नहीं है, तो वो माँ से सुनता रहता है ये ड्रामा के अनुसार हो गया। अब क्या हुआ, दूध गिर गया तो माँ कहती ड्रामा में था गिर गया, है ना, या कोई चीज़ हो गई ड्रामा में था तो बच्चा फेल हो गया, तो माँ को कहता मम्मी ड्रामा में यही लिखा था, ड्रामा में जो लिखा है अब वो तो वही होगा। <laughs> तो अब क्या है कि कई बार उल्टे रूप से भी उसको यूज़ कर लेते हैं कि ड्रामा में जो होगा, तो उसकी माँ ने उसको बहुत पीटा और बोला ये भी ड्रामा में ही है, है ना, अब इसको भी <laughs> स्वीकार करो कि ये भी ड्रामा में है कि तुम्हारी आज पिटाई होनी थी। <laughs> तो वो कहता है कि तुम्हारे अपने टाइम में तो कोई भी नुकसान हो जाता है, कुछ भी हो जाता है तो ड्रामा ड्रामा कह देती हो, मेरे टाइम पे तुमने मुझे इतना ब-, है ना, इतना पीटा या इतना ये किया। तो बाबा हमें कहते हैं कि ये जो सारी बातें हैं तो ड्रामा से पहले कर्म है। अगर आपने बाबा की श्रीमत पर जो आपकी समझ है, शक्ति है, उस आधार से बेस्ट किया है, तो फिर ड्रामा कहकर आप फुल स्टॉप लगा सकते हैं। और कर्म से भी पहले क्या है, बाबा, क्योंकि कर्म का तो कॉन्सेप्ट ही बाबा से जुड़ा हुआ है, है ना। दे-, बाबा हमें ये बताते हैं कि संगम युग में श्रेष्ठ कर्म करने की एक ही विधि है, क्या? बाबा की याद में कर्म करना। अगर हम बाबा की याद में नहीं हैं तो हम देह अभिमान में हैं, और हम कभी भी बाबा की याद के बिना श्रेष्ठ कर्म नहीं कर सकते, है ना। कई बार आप देखना, आ, कोई बात होती है, आपको लगता है आप तो बहुत अच्छा कर्म कर रहे हैं, लेकिन उस समय आप देह अभिमान में हैं और बाद में आपको पता चलता है हाँ ये मैंने क्या कर दिया। मुझे अभी पीछे एक माता कहती कि मैंने अपनी नेबर को कोर्स का मैसेज भेजा, उसने कोर्स किया तो पूरा कोर्स हो गया। उसके बाद अभी वो मिली मुझे तो मुझे कहती है कि आ, मैं तो अभी क्लास नहीं कर रही हूँ, मैंने छोड़ दिया। तो मैंने उसको कहा क्यों छोड़ दिया? तो वो कहती है अब दो छोटे छोटे बच्चे हैं, क्लास करने को कहाँ टाइम होता है, एक पाँच साल का है, एक सात साल का है, तो टाइम ही नहीं होता, तो इसीलिए छोड़ दिया। तो मैंने उसको कहा कि हाँ ठीक है, सही बात है, इतने छोटे छोटे बच्चों के साथ कहाँ हो पाता है। तो मैंने उस समय तो उसको कह दिया, क्योंकि वो इतनी देह अभिमान में थी उस समय, उसके अंदर तो जैसे वो रोने ही वाली थी <laughs> कि इतने छोटे छोटे बच्चे हैं, इतनी बड़ी मजबूरी है, उसको इतनी बड़ी बात लग रही थी कि मैं भी उसके प्रभाव में आ गई। मुझे भी लगा हाँ सचमुच इतने छोटे बच्चे हैं, कैसे क्लास करेगी। लेकिन फिर जब मैं बाबा की याद में बैठी तो मुझे लगा ये क्या कह दिया मैंने उसको <laughs> मुझे उसको क्यों कहना था, जैसे कि वो तो उल्टा कर्म कर ही रही है कि उसको बाबा का परिचय मिला पर बाबा को छोड़ रही है, और मुझसे भी उसने मोहर लगवा दी और मैंने भी लगा दी। हाँ वो भले ना करे, लेकिन मैंने क्यों उसको कहा कि हाँ ये बात राइट है, तुम नहीं कर सकती। तो फिर वो कहती, फिर मेरे को पश्चाताप हुआ। फिर मैंने क्या किया, उसको बड़ा बड़ा व्हाट्सएप लिख दिया कि नहीं नहीं हमें बाबा मिला, हमें छोड़ना नहीं चाहिए, ये वो। उसके बाद मुझे और बुरा लगा कि वो क्या सोच रही होगी, पहले तो ना कह दिया, अभी <laughs> उल्टा कह रही है। तो मुझे कहती कि दीदी मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? तो मैंने कहा क्योंकि देखो हमारे अंदर ना बहुत बहुत देहभान होता है, बॉडी कॉन्शियस। तो आप भी क्या समझते हैं मैं माँ हूँ, है ना। तो जैसे ही वो माँ की वृत्ति से बात करने लगी ना, तो आप भी आत्मा भूल के माँ बन गए। <laughs> फिर आपने मैं माँ हूँ करके वो बात सुनी तो आपके अंदर भी वो सारे इमोशंस <laughs> जागृत होने लगे। तो इसीलिए फिर आपने उस इमोशन के प्रभाव में उसको उल्टी राय दे दी। लेकिन अगर आप अपने को आत्मा समझ बाबा की याद में रहते ना, तो उस समय आप देख पाते कि ये जो इमोशंस इनके अंदर हैं ये सब माया का प्रभाव है। और भले ही वो करती या ना करती वो अलग बात है, हम किसी का भविष्य तो तय नहीं कर सकते, लेकिन आप उनको बहुत शक्तिशाली बोल देकर प्रेरणा दे पाते कि आपको बाबा मिला है तो ठीक है, बच्चों को भी तो वही बाबा संभालने वाला है ना। तो अगर बाबा से हमें जुड़ना है, शक्ति लेनी है, तो फिर हमें ये नहीं देखना कि बच्चे छोटे हैं ये हैं, बच्चों को भी साथ में बिठा के भले क्लास करो, कुछ ना करने से तो वो अच्छा है, है ना। और धीरे धीरे आप देखेंगे कि उसमें भी बाबा आपको सहयोग देगा और आप बहुत अच्छे ज्ञान में चलेंगे। लेकिन ये जो बात है ये क्यों सुना रही हूँ, क्योंकि जब हम बाबा की याद में नहीं होते तो हम होते हैं रावण मत पर।
है ना? और उस समय पर हमसे कोई श्रेष्ठ कर्म नहीं होता। इसलिए बाबा हमें कहते हैं, संगम युग में परमात्म अभिमानी हुए बिना आप आत्म अभिमानी नहीं हो सकते। जब जब आप अंतर्मुखी हैं, बाबा की याद में हैं, तभी आप सोल कॉन्शियस होकर श्रेष्ठ कर्म करेंगे। और जब श्रेष्ठ कर्म आपने किए हैं, तभी आप ड्रामा का ज्ञान यूज़ करके फुल स्टॉप लगा सकते हैं, क्योंकि कर्म किया तो फल कैसा भी आया तो आप उसकी, आप उसके प्रभाव से निर्लिप्त रह सकते हैं। लेकिन कभी भी आपने ये सुना है कि कर्म करके कर्म के ही फल से, कर्म के ही प्रभाव से न्यारे हो जाओ, ऐसा नहीं होता। जो कर्म हमने किया वो कर्म तो हमें असर डालेगा ही ना। हाँ, उसके फल से हम न्यारे हो सकते हैं, लेकिन कर्म से न्यारे नहीं हो सकते। कर्म तो जो हमने किया, अच्छा या बुरा, उसके बंधन से तो हम बच नहीं सकते ना। तो बाबा इसीलिए हमें कहते हैं, अगर श्रेष्ठ कर्म किया है, सोच समझ कर कर्म किया है, तो ड्रामा का फुल स्टॉप लगा लेंगे और फल की चिंता नहीं भी करेंगे। या ये भी समझ लेंगे कि अच्छा, तिरसठ जन्मों के इतने हिसाब किताब हैं, ड्रामा बना बनाया है, तो जो भी फल आ रहा है वो ड्रामा अनुसार आ रहा है। लेकिन अगर कर्म ही उल्टा किया है तो कर्म तो दिल को खाएगा। और सिर्फ सोचें कि कर्म ठीक करें, मैं ऐसा करूँगा ऐसा करूँगा, लेकिन अटेंशन ये ना रखें कि मैं अंतर्मुखी रह बाबा की याद में रहूं, तो कर्म श्रेष्ठ बनाना भी पॉसिबल नहीं है। तो सबसे पहले बाबा की याद, फिर श्रेष्ठ कर्म, फिर ड्रामा का ज्ञान यूज़ करके फुल स्टॉप स्थिति, है ना। तो या तो नहीं, और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो ज़रूर है कि हमारे उल्टे कर्म पश्चाताप का रूप लेंगे और अभी भी और अंत में भी हमारी दिल खाएगी। अच्छा, ओम शांति।